नमस्कार दोस्तों, gk STUDY in hindi में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं आईएएस इंटरव्यू में पूछे गए बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों के बारे में। सवालों का answer देने के लिए आपको पाँच सेकेंड मिलेंगे। आप अपना answer कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, सुल्तान रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। इल्तुतमिश की पुत्री थी। सवाल नंबर दो, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? दोस्तों आपको answer पता हो तो कमेंट बॉक्स में दे और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। सवाल नंबर तीन, बैसाखी त्यौहार किस धर्म के लोग मनाते हैं? दोस्तों आपको इस चैनल पर जाना gk STUDY in hindi पर gk से संबंधित वीडियो दिखाए जाएंगे। सिख धर्म के लोग बैसाखी त्यौहार मनाते हैं। सवाल नंबर चार, महर्षि वाल्मीकि का बचपन का नाम क्या था? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल। रत्नाकर वाल्मीकि महर्षि वाल्मीकि का बचपन का नाम था। सवाल नंबर पाँच, भारत में सबसे बड़ा शहर कौन सा है? मुंबई शहर भारत का सबसे बड़ा शहर है। सवाल नंबर छः, बुर्ज खलीफा के अंदर कितने होटल हैं? तीन सौ चार होटल बुर्ज खलीफा के अंदर हैं। सवाल नंबर सात, हमारे हाथों की हथेली में पसीना क्यों होता है? बहुत ही गजब का सवाल है। ब्लड प्रेशर लो होने के कारण हथेली में पसीना होने लगता है। सवाल नंबर आठ, आरती करते समय ताली क्यों बजाते हैं? दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। भगवान को प्रसन्न करने के लिए आरती करते समय ताली बजाते हैं। सवाल नंबर नौ, भारत का वह कौन सा रेलवे स्टेशन है जहां पर केवल महिलाएं कर्मचारी है? दोस्तों बहुत ही अच्छा सवाल है, आप इसे कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। मंटूला रेलवे स्टेशन। सवाल नंबर दस, पीछे की ओर उड़ने वाला पक्षी का नाम क्या है? बहुत ही अच्छा सवाल है। गुंजन पक्षी, जो कि पीछे की ओर उड़ता है।